Amarnath Vaishnavi ji हमारे प्यारे और महान नेता, हम उन्हें किस तरह जानते हैं? He was an educationist, socialist, एक विजनरी थे। पर क्या आप जानते हैं कि वो he was an artist too? नमस्कार, आप देख रहे हैं the right news और मैं हूं HimaganiMoza। दर्शकों, अब आपको याद ही हो चुका है क्योंकि मैं बार बार बोल चुकी हूं आपसे कि 24 अगस्त को हमारे महान नेता का 98 बर्थ एनिवर्सरी है और अमरनाथ वैष्णवी फाउंडेशन के द्वारा जो है एक इवेंट रखा गया है उस दिन। कहाँ पे? अभिनव थिएटर में, राइटर्स क्लब में साढ़े दस बजे से। और अब मुझे ये भी याद दिलाने की आपको जरूरत नहीं है कि राइट न्यूज की ये मुहिम है कि ये जो पूरा जो महीना है हम हमारे प्यारे नेताजी को डेडिकेट कर रहे हैं एज ए श्रद्धांजलि। और हम ऐसी ऐसी पर्सनैलिटी से आपको रूबरू कराते हैं जो उनके करीबी रह चुके हैं, जो उनके प्रियजन हैं, जो उनके साथ काम कर चुके हैं। और इसी कड़ी में आज जिनके साथ हम आपको रूबरू करा रहे हैं, आज जो हमारे स्टूडियो में आए हैं, वो एक महान आर्टिस्ट है जिन्होंने अपने काम का लोहा जो है वो पूरे प्रदेश में मनवाया है। बात करें बॉलीवुड के सेट्स की या थिएटर में प्ले के सेट्स की या फिर इंटरनेशनल जम्मू फिल्म फेस्टिवल की। जी हाँ, मैं बात कर रही हूँ VirJi Sumbly जी की। वीर जी, सबसे पहले तो स्वागत है आपका the right न्यूज में।
नमस्कार नमस्कार नमस्कार।
वीर जी, आप कैसे जुड़े थे आ, हमारे इस नेताजी से, महान नेताजी से?
वैसे बचपन से ही हम शाखा में जाते थे और अगर सही देखा जाए तो 87 से मेरा उनसे परिचय हो चुका है।
हम्म,
ये टाइम हम उन दिनों शीतलनाथ ग्राउंड में रहते थे।
हम्म,
विश्राम एक पे वहाँ थे, उनके घर में हम एज ए किराए पे रहते थे।
जी।
और शाखा सवेरे से शाम तक प्राउड शाखा, बच्चों के शाखा मेन शीतलनाथ ग्राउंड में होता था। वहाँ पर एक मार्टन पेपर निकलता, ऑफिस था, तो उन्होंने मेरे को बताया था कि शिवनारायण फोतेदार का पोर्ट्रेट बनाना।
हम्म,
That was my second painting मेरे लाइफ में। मैं उन दिनों सीख भी रहा था, 80 का बैच का स्टूडेंट हूँ, Jawaharlal music and fine arts में, जवाहर नगर।
हम्म,
तो उस समय मेरी शादी का भी तैयारी चल रही थी घर में, तो शादी से 5 दिन पहले मैंने कंप्लीट कर दिया था शिवनारायण फोतेदार का फ़ोटो। अब उसके मन में कैसे ये उभरा कि उसने एक प्रकार से वो हमारे कम्युनिटी के पितामह ही है, और उससे पहले मैं अपना बोलूँगा कि वो मेरे गुरु भी थे।
जी। अच्छा।
वो उसने एक मेरे को एक सरप्राइज कर दिया था कि मुझे तब तक मुझे खुद नहीं पता था कि ये खुद एक ग्रेट आर्टिस्ट है।
हम्म,
वो परीक्षा ले रहे थे, हो सकता है और कुछ भी, या तो वो मेरे को पूरा परखना चाहते थे कि ये मेरे काम में उतरेगा या मेरा जो आर्ट का फील्ड था वो आगे चला पाएंगे कि नहीं पाएंगे। तो, तो वो मेरी बदकिस्मती है कि उसने मेरे 35 फोटोग्राफ्स हैंड ओवर किए थे और वो गोल्डन चांस था मेरे लिए।
हम्म, हम्म,
मतलब एक प्रकार से भगवान ने मेरी को कृपा की थी, लेकिन बदकिस्मती से 90 का जो एक हमारा एक दुर्भाग्यवश से कल-, कलयुग ही मैं समझूंगा, कलयुग एक लहर आ गई तो उसमें वो सारा बर्न हो चुका है।
जी। हम्म।
और आर्टिस्ट के साथ ये ऐसी हर एक आर्टिस्ट के साथ कुछ ना कुछ घटनाएं होती रहती हैं, चाहे वो पेंटिंग जले चाहे उसका स्टूडियो। तो वो मैं बहुत लॉस कर रहा हूँ, बहुत ही लॉस कर रहा हूँ मैं।
जी। जी।
शत शत नमन करता हूँ मैं, वो मेरे that second गुरु है। जो बेसिक गुरु अगर मेरे को देखा जाए घर में ही है, मेरे बड़े भाई साहब डॉक्टर अग्निशेखर, मैं उनके साथ काउंसलिंग करता हूँ।
हम्म। हम्म। जी।
जब भी हिस्टोरिकल पेंटिंग बनाते हैं उसके साथ डेढ़ दो महीने लगते हैं। लेकिन मुझे ये गर्व है कि जिन्होंने मेरे आर्ट फील्ड में कुछ ना कुछ गाइडेंस किया है, मॉरल सपोर्ट किया, मैं उनको मन से सबको गुरु मानता हूँ। तो ये वा-, ये अमरनाथ वर्ग के स्वर्गीय तमिस सुमारा उसमें ग्रेट ग्रेट आर्टिस्ट, ग्रेट गुरु, आज मैं बहुत फील कर रहा हूँ उसके सब।
हम्म।
Thank God. तो आज ऐसा समय आया कि मेरी जो मन में भाव, भावना थी उसके बारे में कुछ श्रद्धांजलि दूँ मैं या कुछ करूँ, तो ऊपर वाले ने भी टाइम बराबर होता है, तो चलो भगवान ऊपर देखता है, सब कुछ चलता रहता है।
आप बचपन से ही अ, अ, शौकीन थे चीजें बनाने के, तो कभी आप अ, वैष्णवी जी को अपनी चीजें दिखाते थे बना के, कुछ पेंटिंग या कुछ ऐसे?
हाँ, बॉर्न आर्टिस्ट, बॉर्न आर्टिस्ट ही था मैं। तो वो आते रहते थे ना, हमारे घर में आते रहते थे। इवन हम शाखा गणपति यार में हमारी शाखा चलते ऑफिस था, तो जो भी आर्ट फील्ड शाखा में करना चाहते थे, जो ज़रूरत पड़ती वो सब मेरे को ही याद करते और वो डिपार्टमेंट उन्होंने मेरे को ही रखा था।
जी। जी।
चाहे कोई भी फील्ड का पेंटिंग, राइटिंग, फोटोग्राफ, ये सब मेरे हाथ में ही था वो, वो तो इसलिए वो उनका उठना बैठना लगाव उससे रहा, मेरे साथ जुड़ा हुआ है।
हम्म। आपके साथ ज़्यादा था। तो जब आप अपनी पेंटिंग या कुछ अपने हाथ से कुछ बना के उनको दिखाते थे तो उनकी रिएक्शन कैसे रहती थी?
अगर उसने मेरे को पेंटिंग हैंडओवर किए अपने, तो उससे और क्या उपलब्धि होगा।
हम्म।
वो मेरे लिए गोल्डन चांस था।
जी।
वो उसको, उसको समझ आ गया था कि ये कुछ वहाँ आगे आ, करेंगे, कला के बारे में कुछ प्रचार करेंगे।
करेंगे।
और साथ साथ उसकी पेंटिंग भी मैं फॉरवर्ड करना चाहता था, लेकिन आज उसके नाम पे बहुत बड़ा म्यूजियम होना चाहिए था, लेकिन बर्न हो गया सारा उसका क्रिएशन। तो मेरे बैड लक है कि वो मेरे हाथ से बच नहीं पाए।
अ, अगर अ, बात करें उनके और आपके संबंध की, तो वो आपको छोटा वैष्णवी जी बुलाते थे, अगर मैं सही हूँ तो।
जी जी जी। हाँ, ये आपने सच बात बताई।
तो ऐसा क्यों?
ऐसा क्यों कि वो अपना बचपन उसको मेरे देखने से ही पता लग रहा था कि ये शायद छोटा बचपन ही था। कुछ पूर्वजों का भी कर्म होता है, पिछले जन्म का भी कुछ ऐसा लिंक है कि वो मेरे को एज ए संतान भी समझते थे।
हम्म।
गुरु तो है ही वो, मैं तो शिष्य हूँ।
हम्म।
तो उसको ऐसा लगा कि चलो ये मैं अपना आर्ट वर्क इसको हैंड ओवर करूँगा। मैं उस दिन हैरान हो गया, उसने मेरे को बहुत ही सरप्राइज कर दिया।
आपका क्या रिएक्शन था?
मेरा रिएक्शन था कि अगर हो सके तो उसके नाम पे एक बड़ा ये मोमेंट होना चाहिए। जैसे भगवान गोपीनाथ जी बच्चों को पेंटिंग कैंप करते हैं, उनको सेकेंड अक्टूबर में बुलाते हैं।
जी।
मैं भी चाहता हूँ कि मेरी तरफ से एक श्रद्धांजलि होगी उसकी तरफ से, गुरु दक्षिणा जो बोलते हैं उसके नाम पे पेंटिंग कैंप होना चाहिए, बच्चों को बुलाएं ताकि हमारे पूर्वज जो है या हमारे बडिंग आर्टिस्ट जो है यहाँ पे, उनको पता चलेगा कि हमारे लीडर कैसे थे, उन्होंने कितना कम्युनिटी के लिए किया।
हम्म। जी। हम्म।
और साथ साथ आर्टिस्ट भी थे तो लेकिन वो ज़्यादा किसी को बोलते नहीं थे कि मैं आर्टिस्ट हूँ।
हम्म। हम्म।
ऐसा मेरा सोचने का विचार है। हो सकता है बहुत सारों को पता भी होगा, लेकिन पेंटिंग के बारे में ज़्यादातर लोग जानते नहीं थे।
जी। हम्म। हम्म।
अब उसने मेरे को हैंड ओवर किया तो क्या बताऊँ मैं, मुझे रोना आता है, मैं बहुत इमोशनली हो जाऊंगा अगर मैं ज़्यादा सोचूंगा उसने क्या दिया था तो और मेरे हाथ से कैसे लॉस हो गया सारा।
जी। बात करें नब्बे की त्रासदी की, तो वो आपके क्लोज थे, तो कभी वो अपना दुख जाहिर करते थे इस बारे में कि कश्मीरी जो कम्युनिटी है उस उनके साथ क्या हुआ, जो कश्मीर के बच्चे हैं उनके साथ क्या, कभी उन्होंने अपना दुख साझा किया आपके साथ?
जी। हाँ। जी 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 जी। अच्छा, हाँ जी हाँ, वो ऐसे मतलब मेरे को संतान ही समझते थे वो, तो वो सारा अपना दर्द जो था, हो सकता है किसी और से भी पूछते होंगे, लेकिन मेरे को पूरा बोलते थे।
जी। हम्म। हम्म।
उसको ये नहीं लग रहा था कि मैं वीर जी के साथ बात कर रहा हूँ, उसको लग रहा था ये अपना ही, वैसे तो सारी कम्युनिटी को अपना ही समझते थे।
अपने बेटे के साथ। जी बिल्कुल बिल्कुल।
तो वो मेरे को पूरा बोलते थे, यहाँ तक कि उसने बहुत सारे ऐसे राज बताए मेरे को, तो लेकिन उसको लोगों ने बहुत मिसयूज़ किया।
जी।
क्या करें उसको, तो हमारी कम्युनिटी, हमारी एकता भी नहीं है। अगर हो इस इस टाइप का अगर लीडर है तो उसको वो श्रद्धांजलि मिलने, उसका वो त्याग जो उसने किया है पूरा तन मन धन से, यहाँ तक कि जब भी वो पुलिस के एनसीसी की वर्दी लगाते थे डरते थे।
जी।
उसने शीतलनाथ ग्राउंड में पुलिस वालों को चकमा दिया, ऐसे कैसे वो शीतलनाथ स्कूल में भाग जाते थे। बहुत एजिटेशन किया था, बहुत ही एजिटेशन किया।
हम्म।
फिर वो मेरे को दुकान में, मैं ग्लास वर्क मैंने किया है जम्मू में, ये आज समझो 2011 से पहले की बात है।
हम्म।
मैं शिवनगर में रहता था, एवं स्वर्गीय वैष्णव अमरनाथ मेरे गुरु जो हैं वो भी शिवनगर में ही रहते थे, तो वो मेरे दुकान पे आते थे।
जी।
बहुत ही रेत, एक प्रकार से एम्बॉसिंग जो कंप्रेशन मशीन जो होता है जिससे हम पेंट वेंट करते हैं ना, स्प्रे से, समझो जहाँ से कलर निकलता वहाँ नोजल से रेत निकलता।
जी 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 जी।
दस मिनट में मैं बारह एम एम के शीशे में बैक साइड में एचिंग करता था।
हम्म।
वो उस धूल में बैठ के मेरा वो समझो एक प्रकार से वो आर्मी वाला ड्रेस लगाता था, मेरे खाली चश्मा दिखता था, बाकी सारा मैं अंडर रेत में काम, वहाँ पर वो बैठते थे।
जी।
इस एज में भी अपने साथ जितने भी उसके शाखा के संपर्क में थे, उठना बैठना सब छोटे छोटे उनके साथ आते, वो सिर्फ जैसे मेरे दुकान पे वो एंट्री करते थे तो वो सबको बोलता है ये छोटा अमरनाथ वैष्णवी है, मेरा लाइफ यानी फ्यूचर के लिए सेकंड अमरनाथ वैष्णवी।
वाह।
और वैसे भी वो मेरे को अपना समझ के पूरा बोल रहा, वो बोल रहा था यार इतना मैंने काम किया, मैं चाहता हूँ कि मैंने जो वर्क किया कश्मीरी हिंदुओं के लिए, तो इसके लिए कोई और आगे आ जाए जो वंश आगे चलाए।
हम्म। ओके।
उसकी मर्ज़ी थी मेरे बड़े भाई साहब डॉक्टर अग्निशेखर को वो अपना उसको हैंड ओवर करे तो ताकि वो चले।
जी जी।
अब बदकिस्मती से फिर सारे अलग अलग हो गए, पार्टियां अलग अलग हो गई, तो हो नहीं पाया।
वैसा हो नहीं पाया। जी।
जो उसके मन में बहुत इच्छा थी कि डॉक्टर साहब आगे चलाए, उसके साथ आए, फिर बहुत सारे आए, तो लेकिन ये समझो उसकी इच्छा जो थी वो पूरी नहीं हुई, पूरी नहीं हुई एज कर मतलब कम्युनिटी के लिए।
जी। जी। हम्म। जी जी। हम्म। अच्छा, आपका कोई ऐसा मेमोरेबल पल है उनके साथ कि आपने उन अ, उन्हें अपने हाथ से बनी हुई कोई चीज़ दिखाई हो या कोई पेंटिंग दिखाई हो और अ, उन्होंने वाकई में इतना खुश होकर आपको गले से लगाया होगा हो कि वाह वाकई में क्या काम किया, और आपने भी खुद में बहुत प्राउड फील किया हो कि आज अ, उन्होंने मुझे गले से लगाया है।
मुझे हाँ। नहीं बिल्कुल बिल्कुल। ये 87 के अभी मैं बात कर रहा था, दो मिनट पहले मैं बताया था, तो वो पेंटिंग उन्होंने शिवनारायण फोतेदार का बताया था मैंने, छः बाई पाँच पेंटिंग फुट थी, बड़ी oil colour black and white में।
जी। जी।
वो उन्होंने फिर मार्चेंट ऑफिस में रखना था, और उसके पहले ही मैंने भगवान गोपीनाथ आश्रम का जो वहाँ पर था उसका फोटो मैंने लर्निंग पीरियड में बनाया था।
हम्म।
ये सेकंड पेंटिंग शिवनारायण फोतेदार, यहाँ तक कि पिताजी ने जब वो पेंटिंग देखा वो रो पड़े, क्योंकि वो भी लीडर थे, वो उसने बहुत रोया है उस पेंटिंग को देख के।
जी। अच्छा। हम्म।
रैनावारी से भी एक लड़का था, नाम उसका याद नहीं आ रहा, उसने भी बनाया था छोटा, लेकिन मैंने छः फुट का बनाया था, छः बाई पाँच का, बड़ी हैवी पेंटिंग बनाई थी। वो फिर बदकिस्मत से शीतलनाथ ग्राउंड पूरा बर्न हो गया, वो सारा लॉस हो गया वहाँ पर।
हम्म।
तो वही वजह है कि उसने मेरे को ये बताया था। तो इससे और क्या उपलब्धि हो गई कि मैंने उसको कुछ एक प्रकार से गुरु दक्षिणाएं दी कि उसने मेरे को बताया था, जबकि मैं अपनी शादी की तैयारी में था, तो शादी से पहले ही वो बनाया था।
बिल्कुल बिल्कुल। बिल्कुल। जी। अ, अ, सुंबली साहब, अ, आपके बच्चे भी हैं, आपके आप दादा भी हैं, तो अ, जब आप अपने बच्चों को आप बताते हैं क्या कि हमारे भी कम्युनिटी में ऐसे महान लीडर हुए हैं, अगर आप बताते हैं तो किस तरह आप उन्हें याद करते हैं और क्या बताते हैं अपने बच्चों को?
हाँ जी। जी हाँ जी। मान लीडर थे जी। बच्चे को चलो तो उसका तो जन्म उसने कश्मीर में लिया, तो बड़ा नागपुर में हो चुका है, अभी तो उसकी शादी भी हो गई, बहू भी है।
जी।
वो मेरी कोई बहू नहीं है, वो एज ए डॉटर है। उसने मैंने कभी वो महसूस नहीं होने दिया कि मैं बहू हूँ।
जी।
तो ये समझो कि उसको पता है कि ये आर्ट फील्ड में था, लेकिन मिसेस ने मेरे को बहुत सहयोग किया।
हम्म। हम्म।
मिसेस ने बहुत, जहाँ भी मैं पेंटिंग बनाता था, वो जिसको जहाँ उसको अगर कलर को अट्रैक्शन आ जाता था ये ठीक है, फिर मैं हाथ नहीं लगाता, वहाँ पर मैं स्टॉप करता था।
हम्म। जी।
जी।
इससे और क्या योगदान हो सकता है। हमारे घर में आते थे, बैठना बैठना। लास्ट टाइम मैं शिवनगर में दुकान चलाता था, वो आता था दस पंद्रह मिनट आधा घंटा मेरे दुकान पे उसने बैठना ही था।
हम्म।
और वहाँ से फिर मैं शॉप बंद करता था, फिर मेरे घर में आता था बड़े आराम से, मतलब ये मेरे तो पिताजी के समान थे, बड़ा मतलब इवन मेरी बुआ भी वहीं शिवनगर में रहती, वहाँ पर भी उनका आना जाना था।
हम्म। हम्म।
कहीं पर जाओ वीर जी को पहले बुलाते थे, शाखा है। इवन ये जो बम बम बोले का रिसेंटली यहाँ एक लहर आई थी, उस समय मैं पर्सनली बहुत खुश हो गया था कि हमारी एकता हो गई।
जी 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 जी। जी।
लेकिन वो सत्रह दिन अठारह दो दो ढाई महीने का चला, फिर सत्रह दिन भी नहीं उस एकता का मैं बिखर गया। वो एकता कभी कभी रहना चाहे था, नहीं रहा।
हम्म।
तो लेकिन उस एजिटेशन में सवेरे पाँच बजे नौक पहले अपने घर से निकलते थे, तो यानी बीस बाईस दुकान छोड़ के उसका घर था और मैं थोड़ा सा ऊपर लोअर अपर शिवनगर में रहता, वो लोअर शिवनगर।
हम्म। जी।
नॉक करना था। इवन कभी कभी नींद होती थी, वो ऊपर आके उठाते थे, तो चलो एजिटेशन में जाना है।
हम्म।
बहुत खींच के गए हमने, यहाँ तक कि मैंने बारह तेरह बार डॉक्टर के पास गए, मेरे को इंजेक्शन किया, बहुत हमने किया।
हम्म।
अब उस उम्र में भी वो खड़ा रहते थे चौबीस घंटे। उस समय चाय पीने की फुर्सत नहीं, सवेरे निकलते थे, पूरा शिवनगर पूरा उसके नाम से सल्यूट मारते थे उसको।
जी।
मैं भी उसको शत शत नमन करता हूँ, जब भी याद आता मुझे रोना आता है उसके बारे में, क्योंकि एज ए
जी। आपने अ, थोड़ी देर पहले मुझे बताया कि आपको खुद नहीं पता था कि वो एक आर्टिस्ट है।
जी जी जी।
तो जिस दिन उन्होंने अपनी धरोहर आपके हाथ में दी, उन्होंने आपको रिवील किया कि वो एक आर्टिस्ट है और आपको दिखाया कि उन्होंने, आपका क्या रिएक्शन था?
जी जी जी। जी जी जी। उस समय तो मैं हैरान हो गया कि ये यहाँ तक कि हम उसके सामने बड़े हुए शाखा जाते थे, कुछ हिंट भी नहीं दिया उसने कि मैं खुद आर्टिस्ट हूँ। या तो वो मुझे परखता था या वो अनुभव कर रहा था कि ये इस क्षेत्र का है, अगर ये चल रहा है तो उसने फिर जैसे मैंने को हैरान हो गया।
जी। जी।
आज अगर वो मेरे पास होता ना, आज हमारे कश्मीरी हिंदू कम्युनिटी में एक लहर होती, मैं पूरा हर साल उसका एग्जीबिशन लगा लेता ना, उसका कोई कीमत ही नहीं बता सकते। एक पेंटिंग का कीमत पैंतीस पेंटिंग उसने सारा अपना योगदान जो था वो मेरे हैंड ओवर किया था।
जी।
क्या करे, वो लॉस है, लेकिन कभी ना कभी वो ज़रूर उसका मैं श्रद्धांजलि उसके नाम पे मैं उसको दूंगा कभी कभी, ज़रूर टाइम आएगा मैं उसके लिए ज़रूर एक, ये मेरी इच्छा है।
बिल्कुल, बिल्कुल। बिल्कुल।
और यहाँ तक कि उसने मेरे को बताया था कि आप मेरे स्टैचू एक बनाओ।
जी।
मैंने फोटोग्राफी, शिवनगर का ही फोटोग्राफ है, अपने हिसाब से मैंने उसके चारों प्रोफाइल फ्रंट साइड वो फोटो उठाए थे।
जी।
तो फिर मैं टाइम नहीं मिला, फिर इधर उधर फिर जगती चले गए, तो वो लहर वहीं के वहीं रह गई। लेकिन बनाऊंगा मैं ज़रूर।
जी, बिल्कुल।
बिल्कुल ज़रूर।
अ, इसी उम्मीद के साथ हम आपका शुक्रिया करते हैं कि आपने अपना इतना कीमती समय हमें दिया और हमें एक और अ, जो उनका रुख था, उनका पहलू था, उसे उजागर किया कि वो किस तरह के आर्टिस्ट थे।
Sorry. Great artist, great artist.
जी, जी। तो अ, दर्शकों, ये थे VirJi Sumbly जी, जिन्होंने हमें बताया एक और जो अ, हमारे प्यारे नेताजी का पहलू था, उससे हमें रूबरू कराया कि वो नेता तो बहुत कमाल के थे, इसमें कोई शक नहीं है, पर वो कैसे आर्टिस्ट थे। और आपको ये भी पता है कि The Right News की ये मुहिम है जो कि हम पूरा महीना डेडिकेट कर रहे हैं हमारे प्यारे नेताजी को, हमारे प्यारे लाला जी को, और आपको ऐसी ऐसी पर्सनैलिटी से रूबरू करवा रहे हैं जो कि हमें बताते हैं कि वो कैसी शख्सियत थे और कैसी शख्सियत के मालिक थे। इसी के साथ मुझे दीजिए इजाजत, बने रहे The Right News पे, लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, शेयर कीजिए और आखिर में एक और बात, जयकारा हर हर महादेव।